आपका fingerprint चोरी हो सकता है और हो सकता है bank balance 0 अधार में correction या bank में KYC करते समय आप अपना fingerprint लगाते हो राइट? ऐसा करने से आपकी identity verify होती है NPCI का एक product है अधार enabled payment system AEPS इस product के थूँ ये सारे transaction किये जा सकते हैं including cash withdrawal as long as किसी person के पास हो आपके bank का नाम, अधार number और fingerprint recently ऐसे बहुत सारे cases सामने आये हैं जब EPS का misuse करके bank से रुपे निकाल लिए गए bank का नाम और आधार number निकालना तो वैसे भी बड़ी बात नहीं है लेकिन fraudster अब fingerprint को भी clone करने लगे in fact, हैजराबाद के एक गैंग ने stamp department की website से 10,000 fingerprints निकाल लिए और synthetic polymer का use करते वे धाई हजार fingerprints बना भी दिये वाट? फिर solution क्या है? आधार की website पर जाओ, lock biometric option मिलेगा उसे तुरंत lock कर दो, unlock तभी करो जब जरूरत हो fingerprint ही मिटाते तों, ना print रहेगा ना चोरी होगी